इस वक्त इसराइल के लिए सबसे बड़ी चनौती बन चुका है यमन के हूथी विद्रोहियों ने वो मिसाइल दिखाई है जो उसने इसराइल पर दागी थी और नेतन्याहू का हर डिफेंस सिस्टम उसे रोकने में नाकाम रहा इसराइल के स्नैडर को लेकर तीन बड़ी बा मिसाइल है जिसने इसराइल को बुरी तरहां डरा दिया है ये जहां गिरेगी सब तबाह हो जाएगा हूती ने इसकी गैरंटी दे दी है मिसाइल जहां गिरेगी उसका हश्र ऐसा होगा 15 सितंबर के हमले के बाद इसराइल को पता चल गया है कि ना सिर्फ हमास और हिस्बुल्ला बलकि यमन के हूती उसके सबसे बड़े दुश्मन है जिसे गंभीरता से लेना होगा क्योंकि यही है इरान का ट्रिपल एच ये है हूती की बलिस्टिक मिसाइल फिलिस्टीन टू रेंज 2000 किलोमीटर से ज्यादा फिलिस्टीन टू को इरान की खैबर शिकन मिसाइल का ही एक वेरियंट या नकल माना जा रहा है हूती की मिसाइल और उसकी लाँचिंग के आफ्टर इफेक्ट्स के बाद यमन की जमीन पर ये मलबा देखिए जिसने अमेरिका की हिम्मत को जला कर राक कर डाला है अगर ये वीडियो बाइडन देख रहे होंगे तो बहुत मायूस होंगे इसमें कोई शक नहीं इन दो तस्वीरों से पूरे पश्चिमेशिया में बहुत ज्यादा खलबली मची हुई है इसराइल के साथ साथ अमेरिका को 440 वोल्ट का जटका लगा है एक तरफ इसराइल पर हमला करने वाले हूती मिलिशिया की मिसाइल है तो दूसरी तरफ अमेरिका के उस डोन का मलबा है जिसे दुनिया का सबसे खतरनाक किलर डोन कहा जाता है जितनी बड़ी यमन की अर्थ विवस्था नहीं है उससे महंगे तो अमेरिका के डोन है जिसे हूती विद्रोही अपने मिसाइलों से गिरा रहे है जाता ये मजमाही हूती कहा जाता है जो घजा और फिलिस्तीन के लिए इसराइल और अमेरिका को लगातार चैलेंज कर रहा है कभी लाल सागर में अमेरिका और इसराइल से जुड़े जहाजों को टार्गेट करके ये धमाके वाके डराते हैं की यमन का आसमान उनके लिए सुरक्षित नहीं तो कभी इसराइल की तرف न सिर्फ मिसाइल फाइर करके बल्कि इसराइल के एडिफेंस को नाकाम साबित करते हुए हूती लगातार चुनोती दे रहे हैं सबसे पहले उस missile की बात जिसने न सिर्फ इसराइल के कैई शेहरों में खौप भर दिया है बलकी अमेरिका को भी परिशान कर दिया है फिलिस्तीन के जन्डे वाले रंग से तैयार इस missile का नाम है फिलिस्तीन 2 और यह एक हाइपर सौनिक missile है उती मिलिशिया इस मिसायल को आसमान की तरफ तान देता है टार्गेट इसराइल है इस वक्त यमन का सबसे बड़ा दुश्मन फिर शुरू होता है काउंटडाउं 5, 4, 3, 2, 1 और मिसायल लॉंच हो जाती है यह मिसायल बढ़ जाती है इसराइल की तरफ दूसरे कैमरे से देखिए ये वीडियो एक ड्रोन से बनाये गया है आसमान को चीरते हुए नेतन याहू को बहुत बड़ा शौक देने निकल जाती है ये मिसाइल इसराइल में जहां मिसाइल गिरती है उसकी तस्वीरें डराने वाली है इसराइल से आए वीडियो देखिये इन तस्वीरों में इसराइल का खौफ है इसराइल डरा हुआ है इस साइरन की आवाज नहीं लग रहे कि इसराइल में जैसे कोई चिला रहा है बचाओ बचाओ क्योंकि इसराइल पर हुआ है एक ऐसा हमला जिसने इसराइल की तमाम सुरक्षा की गारंटी को फेल साबित कर दिया है हूती मिलीशिया का दावा है कि मिसाइल उसी ने तैयार की है और इरान भी यही दावा कर रहा है कि उसे भी इस मिसाइल के बारे में 15 सितंबर को पता चला है जब यमन से ये मिसाइल इसराइल की तरफ दागी गई यमन के हूती विदरोईयों का दावा है कि मिसाइल ने 2040 किलोमीटर का सफर 11 मिनट 30 सेकंड में पूरा किया ये एक हाइपर सॉनिक बेलिस्टिक मिसाइल थी यानि इसकी रफतार थी एक सेकंड में 3 किलोमीटर यमन से लॉन्च होने के बाद ये ऐसी ट्रजिक्टरी में इसराइल की तरफ बढ़ी तो लाल सागर के उपर से जाकर अपने टार्गिट तक पहुंची इस दोरान लाल सागर में अमेरिकी जंगी जहाज के अंटी मिसाइल सिस्टम इसे नहीं रोक पाए साओी अरब और मिसर भी देखते रहे गए और आखर में जॉर्डन के लाबा इसराइल बीस मिसाइल को रोकने में नाकाम सावित हुआ मीशे जखुक ले तिसकोरिग बादियन जे मुझमन लवकर बनमाल खुड़दा कौल मीशे तोकफ उतनू लो यहामोक मिनाखद जोईनू अगामस क्वालोमेट जोट बफूलतेनू अने खुशा शे तवील लाशमदतो वुलेशिखू कौल खटुफेनू फिलाल अमेरिका के इस ड्रॉन पर बहुत बड़ी आफ़ता चुकी है अमेरिका ने जिस ड्रॉन से अफगानिस्तान में सैक्लो टार्गेट खत्म कर दिये जिस ड्रॉन सेल जवाहिरी को मारा वही ड्रॉन अब यमन में मारा जा रहा है इस वीडियो ने अमेरिका के होश उडा दिये है इस तस्वीर में आफसाब देख सकते हैं की हूती अमेरिका के सबसे खतरनाक MQ-9 ड्रॉन के मलबे पर खड़े है हूती लडाकों का दावा है कि उन्होंने अक्तूबर साथ के बाद से अब तर अमेरिका के दस MQ-9 ड्रॉन गिरा दिये हैं एक हफ़ते के अंदर ये तीसरा ड्रॉन है जिसे हूती ने मार गिराया जबकि 2015 के बाद से ये पंदर्वा ऐसा ड्रॉन है जिसका हूती ने शिकार किया है हालकि बाइडन के टीम कह रही है कि उसने कोई ड्रॉन नहीं खोया है लेकिन यामन के जामर इलाके में ये मलबा कोई और कहानी समेटे हुए है जिसकाट ताइरत अमरीकियत नौः इमकी उनाइन फी अजवाई मुहाफ़त दमार हैसु कानत ताइरत तुनफिज महां माईदाईयत इसराइल पर हमास के हमले के 11 महीने पूरे हो चुके है घजा पर इसराइल के आपरेशन के भी 11 महीने पूरे हो गए है 11 महीनों की तबाही का दोर ऐसा चला है कि युद का एपी सेंटर अब घजा से निकल कर इसराइल और लिबनान बॉर्डर के साथ-साथ यमन और लाल सागर में पहुँच चुका है पिर आप लगी गाज़ा ने चल रही बंबारी के बाद यमन के हूती प्रो आक्टिव हैं उनको इरान का पूरा समर्तन भी है वो लाल सागर में इसराइल के जहाजों को निशाना बना रहे हैं अमेरिका और बिटेन के हमले उन्हें डराने में नाकाम रहे हैं उती ने इसराइल और उससे जुड़े जहाजों पर हमले तेज कर दिये हैं वो इस्राइल के जहाजों या उसके लिए माल ले जा रहे कारगो शिप को लगातार टार्गेट कर रहे हैं यहीं से एशिया की तरफ से यॉरप को रास्ता जाता है दुनिया की सबसे एहम शिपिंग लेन मिस्र की स्वेश किनाल से गुजरती है लाल सागर का रास्ता ब्लॉक होने से ये रूट 6,000 किलो मीटर लंबा हो गया है अब समुद्री जहाज अफरीका का चक्कर लगा कर यॉरप पहुँच रहे है इस्राइल जाने वाले जहाजों का रास्ता 10,000 किलो मीटर तक लंबा हो गया है तीन से पांच दिन का सफर बढ़ चुका है यानि ज्यादा लागत, ज्यादा वक्त और कारोबार पूरी तरहां चौपण यही है यमन के हूती विद्रोहियों का टार्गेट इसमें कोई शक नहीं कि इसराइल और अमेरिका के सामने यमन नाम का नया खत्रा ना सिर्फ तैयार हो चुका है बलकि अब ऐसी आग उगल रहा है जिसका ठोज जवाब अभी तक दोनों के पास नहीं है यमन में हूती विद्रोहियों के खत्रों को देखते हुए अमेरिका और इसराइल दोनों का गुसा साथ वे आसमान पर है क्योंकि घजा को लेकर पहले आकरोश के बाद अब यमन सीधा इसराइल के खिलाफ युद्ध शुरू कर चुका है इससे पहले हुती विद्रोहियों ने इसराइल पर ड्रोन और क्रूज मिसाइल से कई हमले किये लेकिन 15 सितंबर का हमला ज्यादा खतरनाक कहा जाएगा इसमें यमन की बलिस्टिक मिसाइल ने इसराइल के एर डिफेंस को चीर डाला है और अब इसराइल महसूस कर रहा है कि उसकी सबसे बड़ी ताकत खत्म होती जा रही है इसराइल के एर और मिसाइल डिफेंस नेटवर्क नाकाम साबित हो रहे है